जैसे कि आप देख सकते हैं कि जब मैंने इस ब्यूटी ब्लेंडर को इसके अंदर डाला है तो आप देख सकते हैं कि पानी के अंदर ये किस तरह से ब्लेंड हो गया है। इससे आपको समझ आ रहा है कि पिंक पानी देख के आप समझ सकते हो कि कितना सारा रेजिड्यू है जो कि आपके मेकअप वाले टूल्स में रह जाता है। तो इसलिए मैं आपको कोई ऐसी टिप नहीं देती कि बस मेकअप रिमूव करके ही सोइए तो आपकी स्किन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपके जो मेकअप के टूल्स होते हैं, आप उन्हें भी साथ के साथ क्लीन करा करिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी स्किन में पिंपल्स, एक्ने, डार्क स्पॉट्स ये सब कुछ और भी बढ़ सकते हैं। Welcome to my channel guys, मैं हूं अंजना और इस चैनल में शेयर करती हूँ स्किन केयर से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस। आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे हैं। आप मुझे बोलते हैं कि आप अपनी एक्ने जर्नी हमसे शेयर करो, अपनी डार्क स्पॉट्स जर्नी हमसे शेयर करो, लेकिन मैंने चैनल पे कई बार आपसे अपनी acne journey, dark spots journey share की हुई है। पर आज मैं आपके उन सारे के सारे टिप्स या पॉइंट्स के बारे में बताऊंगी जो कि आपके लिए उतने ही इंपॉर्टेंट है जितने कि आज की रेमेडी। आप हर चीज़ को जब ध्यान दे के समझते हैं ना, तो तब आपकी स्किन में और भी अच्छे रिजल्ट दिखते हैं, जैसे कि मेरी स्किन में भी दिखे थे। तो पहला जो टिप है वो मेरी तरफ से यही है कि जब भी आपकी स्किन में डार्क स्पॉट्स, pigmentation या फिर मिलाज्मा, फ्रेकल्स या स्किन काली पड़ जाती है, तो इसका सबसे बड़ा जो वजह होती है वो होता है कि आपका सन में एक्सपोजर। जब आप सन में अपनी स्किन को ज़्यादा लेके जाते हैं तो तब आपको ये होने लगता है। तो इसलिए आपने कुछ ना कुछ अपने सनस्क्रीन हमेशा अपने लिए रेडी रखनी चाहिए। अगर ये सनस्क्रीन आपके पास नहीं होंगे तो आपकी स्किन और भी ज़्यादा डैमेज हो सकती है। अगला टिप है कि आप अपनी स्किन के लिए ये थ्री स्टेप का ना प्रोसेस कीजिए। जो थ्री स्टेप का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी, इसको आप अगर करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा जो डैमेज हो रही है किसी भी वजह से जो मैंने आपको समझाया, तो वो ठीक होने लगेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए राइस फ्लोर। आप दो चम्मच का राइस फ्लोर ले लोगे और उसके बाद आप इसमें मिल्क डालोगे। अब ये जो दूध है ये कोई नॉर्मल दूध नहीं है, ये एक्चुअली राइस मिल्क है। इस वाले राइस मिल्क को मैंने कैसे बनाया है, इस वाले राइस मिल्क को बनाने के लिए मैंने दो से तीन चम्मच राइस लिए थे और उसको ओवरनाइट मिल्क में ऐसे ही सोक करके रख दिया था। जब आप मिल्क में इसे सोक करके रखेंगे ना, तो इसके अंदर इसकी सारी की सारी गुडनेस चली जाएगी। अगले दिन जब आप देखेंगे तो आपका जो राइस होगा वो तो थोड़ा सा फूल जाएगा, लेकिन जो आपका मिल्क होगा उसमें काफ़ी सारी राइस की गुडनेस चली जाएगी। राइस कोरियन और जापानीज़ का सीक्रेट फॉर्मूला है, लेकिन ये सबको नहीं पता होता है कि कैसे उसको अपने स्किन केयर में ऐड करें। तो इसके लिए आप इस वाले राइस मिल्क को यूज़ करो। तो आपने क्या करना है, इस वाले राइस मिल्क को लेना है, दो चम्मच आप इसके अंदर डाल देंगे। इसे आप अच्छे से मिक्स कर दोगे। जब ये प्रॉपरली मिक्स हो जाएगा, उसके बाद आप इसमें डालेंगे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल अगर आपके डार्क स्पॉट्स हैं या pigmentation है। अगर आपकी सिर्फ टैनिंग है तो आप टर्मरिक भी डाल सकते हो या फिर टर्मरिक का एसेंशियल ऑयल, इन दोनों में से कुछ। उसके बाद आप इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लो। इसे अप्लाई करके आपने ऐसे ही रख देना है दो से तीन मिनट तक और उसके बाद नॉर्मल जो प्लेन वाटर होता है उससे अपने फेस को धो लेना है। दूसरे स्टेप में आपको जो मैं आज इंग्रेडिएंट बताने वाली हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जो स्किन है जिसको बहुत ज़्यादा उसने बेटर करने के लिए हेल्प भी की है और कई लोग जिनके हो जाते हैं pigmentation, डार्क स्पॉट्स, खासकर डार्क स्पॉट्स और एक्ने मार्क्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है और वो mulethi है। mulethi को Licorice भी बोलते हैं, Licorice भी बोलते हैं। मैं जो mulethi यूज़ कर रही हूँ, मैंने एक तो दो तरीके से यूज़ की है। आपने दोनों तरीके नहीं यूज़ करने, कोई भी एक तरीका यूज़ करना है, ठीक है। पहला तरीका तो होता है इसकी जो लकड़ी आती है, इसकी फ्रेश लकड़ी आती है, इसको Licorice root भी बोलते हैं। आपने क्या करना है, इस वाली रूट्स को लेना है और इसको अच्छे से आपने पीस देना है। अच्छे से आपने इसको पीसा, जब ये पिस जाएगा उसके बाद आप इसका जो भी पाउडर होता है उसको स्ट्रेन कर लेंगे। इसके लिए आप एक छन्नी लेंगे और इसकी हेल्प से इसको अच्छे से स्ट्रेन कर देंगे। जो स्ट्रेन होने के बाद आपको पाउडर मिलेगा ना, इस वाले पाउडर का आप यूज़ करेंगे। और किस तरह से इस पाउडर को आप यूज़ करेंगे, इस पाउडर को यूज़ करने के लिए आपने सबसे पहले दो से तीन पिंच का पाउडर ले लेना है और उसके बाद इसके अंदर आप डाल दोगे रोज़ वाटर। रोज़ वाटर आप एक से दो चम्मच इसके अंदर डाल दोगे और इसे ऐसे ही इसके अंदर एब्जॉर्ब होने दोगे। आप 30 मिनट्स तक वेट कर लोगे, जैसे ही 30 मिनट्स पूरा हो जाएगा उसके बाद आप चाहें तो इस वाले पाउडर को स्ट्रेन कर सकते हैं या फिर आप इस पाउडर को बिना स्ट्रेन करे भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद आपने इसके अंदर डाल देनी है कुकुम्बर जेल। जो कुकुम्बर जेल होती है वो भी आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, आपकी स्किन के पिंपल्स, एक्ने जो होते हैं उनको सुखाने के लिए। तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच कुकुम्बर जेल भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब ये देखने में आपको एकदम सीरम जैसा लग रहा है और वैसे ही इसकी कंसिस्टेंसी भी है, तो आप इसे अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि जहाँ जहाँ पे एक्ने है या एक्ने के मार्क्स हैं वहीं पे लगाना है, आप इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर सकते हो और इसे ऐसे ही रख सकते हैं। इसको यूज़ करने का दूसरा तरीका क्या है? दूसरे तरीके में मैं इसको नहीं पीसूंगी, इसको बिना पीसे भी आप कर सकते हैं यूज़। बिना पीसे अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो आपने इसको ओवरनाइट प्लेन वाटर जो होता है, नॉर्मल पानी जो होता है, उसके अंदर सोक करके रखना है। ओवरनाइट आप इसको भिगो के रख देंगे। ओवरनाइट जब ये भीग जाएगा, नेक्स्ट डे आप इसको देखेंगे। अगले दिन आप इसका जो भी पानी होगा इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा गुडनेस चली जाएगी mulethi की। अब इस पानी को अच्छे से आप छान लीजिए। जब पानी अच्छे से छन जाएगा उसके बाद इसमें आपने डालनी है एक से दो चम्मच क्यूक्यूम्बर जेल। अगर आप क्यूक्यूम्बर जेल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसकी जगह एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं, क्योंकि जितनी अच्छी क्यूक्यूम्बर जेल होती है उतनी अच्छी एलोवेरा जेल भी होती है। आप इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करो, मिक्स करो, मिक्स करो और इसको अगर आप चाहें तो किसी और एक सीरम स्टाइल की बॉटल में डाल सकते हो, नहीं तो आप इसे एज it is भी यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास एक सीरम स्टाइल बॉटल थी तो मैंने इसके अंदर डाल दी।
अगर आप इसकी शेल्फ लाइफ को बढ़ाना चाहते हो तो आप इसके अंदर डालोगे विटामिन ई की कैप्सूल। आपने इसके अंदर दो विटामिन ई की कैप्सूल डालनी है और उसके बाद आप इसे आराम से रख सकते हो, सात दिन तक ये नहीं ख़राब होगा। सात दिन से ज़्यादा आप मत रखना, सात दिन से ज़्यादा ये नहीं चलेगा। तो सात दिन तक ही आप इसे रखेंगे और इसे आप डे बाय डे यूज़ करते जाएंगे। जब आप डे बाय डे यूज़ करेंगे तो आपके डार्क सर्कल्स हल्के होने लगेंगे, आपके जो pigmentation के मार्क्स हैं वो रिड्यूस होने लगेंगे, अगर आपके एक्ने के मार्क्स होते हैं वो भी इससे रिड्यूस होने लगेंगे। तो मैंने जो सीरम टाइप का बनाया था उसको बनाने के मैंने आपको दो तरीके बताए हैं, इनमें से कोई भी एक तरीका आपने यूज़ करना है, दोनों तरीके आपने नहीं यूज़ करने हैं। तो स्टेप नंबर वन में आपको समझ आ गया कि आपने जो राइस का फेस पैक बनाया था वो यूज़ करना है, और स्टेप नंबर टू में आपने ये जो सीरम बनाया है mulethi से, इनमें से कोई भी एक तरीका आपने यूज़ करना है। तो ये थे mulethi को यूज़ करने के दो तरीके। Mulethi को यूज़ करने का एक तीसरा तरीका भी है जो कि मैं आपको बता देती हूँ कैसा है। अगर आपके पास mulethi का पाउडर है तो आप mulethi का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। Mulethi के पाउडर को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसका सिंपल सा एक रेडीमेड पाउडर आ जाता है, ठीक है। तो आप एक चम्मच के अराउंड mulethi का पाउडर ले लेंगे और इस वाले mulethi के पाउडर में आप डाल देंगे रोज़ वाटर, ठीक है। रोज़ वाटर इसके अंदर डालने से mulethi जो है वो अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएगा और उसके बाद आप इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लोगे। पूरे फेस पे अप्लाई करने के बाद आपने इसे ऐसे ही रखना है दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा नहीं रखना है क्योंकि ये एकदम से ना सूख जाता है। जैसे आपके पिंपल्स को सुखाता है वैसे ही आपकी स्किन में भी एकदम जल्दी से सूख जाता है। तो आपने बस दो से तीन मिनट तक रखना है, उसके बाद प्लेन वाटर से अपने फेस को वॉश कर देना है। तो आपको मैंने अभी तक दो स्टेप्स बताए हैं। सेकंड स्टेप में मैंने आपको mulethi को यूज़ करने के तीन तरीके बता दिए। अगर आपके पास रूट्स हैं तो आप रूट्स किस तरह से यूज़ करेंगे वो बता दिया। अगर आपके पास पाउडर है तो उसको आप कैसे यूज़ करेंगे वो भी समझा दिया। इस वाले प्रोसेस का स्टेप नंबर थ्री है Fresh Aloe vera. इसमें होता है एलोइन। जब आप एलोइन एक ऐसा कंपाउंड है, जब आप इसे अपने फेस पे लगाएंगे तो आपकी स्किन से pigmentation, डार्क स्पॉट्स, आपकी स्किन में जो एक्ने के मार्क्स छूट जाते हैं वो सब कुछ रिड्यूस हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि जब मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ तो फेस पे कितना अच्छा Glow आ रहा है। तो डेफिनेटली आप इसे अपने फेस पे अप्लाई कीजिएगा। तो यहाँ तक आपके तीन स्टेप्स तो हो गए और साथ में आपको टिप्स भी समझ आ गई कि कौन सी टिप्स हैं जो कि आपके लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी की रेमेडी। अगर आप इस पूरे प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो तब आप अपनी स्किन को अच्छे से हील कर पाएंगे। आपके pigmentation, डार्क स्पॉट्स, जो डार्क सर्कल्स होते हैं वो हल्के होने लगेंगे और इस तरह से आप इसे अपने फेस पे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप है कि आप कोई भी medicated क्रीम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप नेचुरल DIY रेमेडीज़ नहीं कर सकते हो गाइस, तो जो मैं आपको medicated क्रीम बता रही हूँ वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो पहली जो क्रीम है वो मेला Glow की क्रीम है। ये मुझे डर्मेटोलॉजिस्ट ने सजेस्ट की है। जैसे जो रेमेडीज़ मैं आपको बताती हूँ वो मैं अपने ऊपर लगाती हूँ और उसके बाद आपको बताती हूँ। तो सिमिलरली अगर मैं कोई medicated क्रीम अप्लाई कर रही हूँ तो मैंने अपने ऊपर अप्लाई की है, डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट किया है, उसके बाद ही मैं आपको बताती हूँ। तो जो ये मेला Glow क्रीम है आपको इसे एक कम अमाउंट में लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप एक नॉर्मल अमाउंट में इसको ले सकते हैं और अपने पूरे फेस पे आपने इसे रब करना है।
जैसे मैं आपको रब करके दिखा रही हूँ, आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप मसाज कर रहे हैं जेंटली अपने फेस के ऊपर, ऐसे आपको इसको अपने पूरे फेस पे अप्लाई करके रख लेना है। और जिस तरह से रेमेडी को भी आपने ओवरनाइट ही लगा के रखा था, इसको भी आप ओवरनाइट लगा के रख लीजिए। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, you will just let it be on your skin. दूसरी क्रीम जो मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ वो अभी मैंने ज़्यादा नहीं यूज़ की है क्योंकि उसमें ट्रेटिनॉइन है, इसमें हाइड्रोक्विनॉन और ट्रेटिनॉइन दोनों ही है, तो इसलिए इसके बारे में एक और डिटेल्ड और सेपरेट वीडियो मैं आपसे शेयर करूंगी। लेकिन अभी इस बारे में मैं डिटेल में आपको नहीं बता सकती हूँ क्योंकि इसकी ट्यूब मैंने बहुत ज़्यादा खाली नहीं की है, तो कुछ कह नहीं पाऊँगी। लेकिन ये भी डर्मेटोलॉजिस्ट ने ही सजेस्ट की है, ये भी उसी लिए अगर आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ नहीं दिखती, आपकी स्किन का टेक्सचर अच्छा नहीं दिखता, तो उसके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप सिर्फ रेमेडी करने में लगता है कि आप अपना एफर्ट दे सकते हैं, तो बिलीव मी गाइज, आपकी स्किन की ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो जाएगी, पर ट्रिमेंडस अमाउंट ऑफ चेंज आप अपनी स्किन में देख पाओगे अगर आप उसे भी कर लेते हो। लेकिन कई होते हैं कि जो सोचते हैं कि रेमेडी नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए मैंने Medicated क्रीम आपको सजेस्ट की है, दो कर दिए हैं, एक और है थर्ड, उसका मैं नाम यहाँ पे कहीं पे मेंशन कर दूंगी, आप चाहे तो उसको भी अपने लिए मंगवा सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी एक मंगवा सकते हैं और अपने फेस पे आप अप्लाई कर सकते हैं। सो लास्ट एक और टिप है जो कि और इम्पॉर्टेंट है, अगर आपको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है तो स्वेटिंग के लिए आप हमेशा फेशियल टिश्यूज़ अपने साथ रखा करो। तो फेशियल टिश्यूज़ बस आपने लेने हैं और अपने फेस को क्लीन रखना है। आप बोलते हैं ना क्लीन स्किन सीक्रेट्स, तो क्लीन स्किन के यही सीक्रेट्स हैं, जापानीज़ और कोरियन के सीक्रेट्स नहीं, बट क्लीन स्किन के सीक्रेट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ आपसे एक और वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक कर देना, और तब तक के लिए take care and bye guys.